Hello everyone, welcome to HP competitive exam. आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो हमीरपुर बोर्ड के एग्ज़ाम जो है एक बार फिर से शुरू हो चुके हैं। आज है 4 जुलाई 2021 और आज से जो है दोबारा से हमीरपुर बोर्ड के एग्ज़ाम जो है कंडक्ट कराने शुरू हो चुके हैं। ये है हमारे पास असिस्टेंट का पेपर है, साइंटिफिक असिस्टेंट, इसका post code जो है वो है 856। मॉर्निंग सेशन में पेपर हेल्ड हुआ था। तो इस वीडियो में जो हम जीके कवर करेंगे करेंगे इसमें इंडिया का जीके, एचपी का जीके, साइंस के क्वेश्चन है आपका, रीजनिंग, इंग्लिश और हिंदी का जो पार्ट रहेगा इसका, यानी जो नॉन टेक्निकल पार्ट है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन क्या आया था। जो भी क्वेश्चन रहेंगे 10-15 वीडियो जैसे आएगी, 10-15 क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व कर देंगे। डेली के जैसे पेपर होंगे मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। तो उसके बाद जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर मैं जो है एक वीडियो लेके आऊँगा। जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे पूछे जाएंगे वो सब कुछ जो है मैं आपको बता दूंगा। करंट अफेयर कहाँ से पूछे जा रहे हैं वो भी हम सब कुछ इसमें डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। तो फर्स्ट जो हमारे chief justice of Himachal Pradesh थे वो थे Mirza Hemtullah Beg, H M Beg जो है हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी ऑप्शन की बात करें तो D option N C Mehta ये क्या थे, ये हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्य आयुक्त थे। ये क्या थे, हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्य आयुक्त थे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, पीडीएफ के लिए आप himexam.com वेबसाइट है ऑफिशियली जो है, आप वेबसाइट से जाके जो इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मैं जो है लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप जो है इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में शहरी जनसंख्या सर्वाधिक है? तो हाईएस्ट जो है अर्बन पॉपुलेशन है आपकी कहाँ पे, शिमला के अंदर। ऑप्शन नंबर कौन सा बन जाएगा हमारा यहाँ पे, फर्स्ट जो है हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर बन जाएगा। अच्छा, गांव की बात आए कि सबसे ज़्यादा जो ग्रामीण जनसंख्या है वो कहाँ पे है, तो कांगड़ा आपका टिक होगा। ये 2011 का जो हमारा सेंसस है, 2011 की जो जनसंख्या है उसके अकॉर्डिंग है। सबसे ज़्यादा जो शहरी जनसंख्या है वो है शिमला के अंदर और सबसे जो ग्रामीण जनसंख्या है वो है कांगड़ा के अंदर। नेक्स्ट देखिएगा, सिंगूर दर्रा कांगड़ा को किससे जोड़ता है? तो सिंगूर दर्रा जो है कांगड़ा को जोड़ता है किससे, भरमौर से। ऑप्शन नंबर बन जाएगा हमारा यहाँ पे डी। ठीक है, अगर आप एक थोड़ा सा जो है हिंट लगाओगे तो ऊना में तो आपको कोई दर्रा मिलेगा ही नहीं। ठीक है, मंडी में कुछ एक है, बाकी हमीरपुर में भी जो है आपको इतने ज़्यादा दर्रे नहीं मिलेंगे। जो मैक्सिमम दर्रे हैं आपके वो लाहौल स्पीति, किन्नौर, भरमौर, कुल्लू और ये जो आपका कांगड़ा वगैरह है, यहीं पे आपको देखने को मिलेंगे। अगर आपने तुक्का भी लगाना होता तो भी आप जो है जो हाईएस्ट अल्टीट्यूड के हमारे डिस्ट्रिक्ट पड़ते हैं वहाँ पर आप एक बार तुक्का जरूर लगाइएगा अगर ऐसे क्वेश्चन आपके आंसर आते हैं और आपको जो है क्वेश्चन का आंसर नहीं मालूम हो। 108 देखिएगा, मुल्किल्ला पर्वत चोटी हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो मुल्किल्ला जो पीक है ये है आपकी कहाँ पे, लाहौल स्पीति के अंदर। ऑप्शन नंबर बन जाएगा हमारा सी यहाँ पे राइट आंसर। ठीक है, अगर इसकी हम अल्टीट्यूड की बात करें, इसकी हाइट की बात करें तो 6520 मीटर, इसकी जो हाइट है वो लगभग 6520 मीटर के आसपास है। जल्दी जल्दी से हम जो है सॉल्व करेंगे क्योंकि इतना समय नहीं है, अभी इवनिंग सेशन का भी जो पेपर है वो भी आ जाएगा।
कौन सी नदी विश्व प्रसिद्ध कांगड़ा और कुल्लू घाटियों का निर्माण करती है? तो कांगड़ा घाटी और कुल्लू घाटी की जो इंपॉर्टेंट रिवर है वो है आपकी व्यास रिवर। ऑप्शन नंबर कौन सा बन जाएगा? डी। ठीक है, व्यास रिवर से ही आपको क्या करना है, व्यास रिवर की जो भी ट्रिब्यूटरीज है, इसकी जो भी सहायक नदियां हैं वो अक्सर पूछी जाती है। नदियों वाला जो चैप्टर है हिमाचल प्रदेश का, इसे जो है आपने एक बार रट लेना है बिल्कुल, जिनका भी आने वाला एग्जाम है। सुकेती जीवाश्म उद्यान हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो सुकेती जो फॉसिल पार्क है ये लोकेटेड है आपका सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से दो, दो तीन क्वेश्चन बनते हैं। क्या क्या फर्स्ट क्वेश्चन बनता है सुकेती फॉसिल पार्क का, मिल गया आपको। इसी के साथ आता है हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी जो नेचुरल लेक है जिसका नाम है रेणुका लेक। रेणुका जी जो लेक है वो कहाँ पे है? वो भी है आपकी सिरमौर के अंदर। अच्छा, क्या आप मुझे आप कमेंट करके बता सकते हो जो ये सुकेती फॉसिल पार्क है ये कौन सी नदी के किनारे है? सिरमौर को एक नदी जो है दो भागों में बांटती है, उसका नाम है गिरी नदी। जो गिरी नदी है वो सिरमौर को दो भागों में जो है डिवाइड करती है। नेक्स्ट देखिएगा, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, जो भी पीछे पेपर हुए थे आपके दिसंबर दिसंबर जनवरी में, तो वहाँ पे भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, कुनिहार रियासत की स्थापना किसने की थी? तो कुनिहार जो रियासत थी इसकी स्थापना जम्मू से आए एक राजा अभोज देव द्वारा जो है की गई थी। किस वर्ष की गई थी ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो ग्यारह सौ चौवन जो है, ग्यारह सौ चौवन में जो है इसकी स्थापना की गई थी, जो हमारी कुनिहार रियासत थी अभोज देव द्वारा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है पंद्रह अठारह सौ पंद्रह में ब्रिटिश और डैश के मध्य संगोली की संधि हुई थी, तो अंग्रेजों के साथ हुई थी, अंग्रेजों की और जो है गोरखों के बीच में हुई थी। तो अंग्रेज गोरखों का जो लीडर था उसका नाम था अमर सिंह थापा। ऑप्शन नंबर बन जाएगा हमारा यहाँ पे सी जो है राइट आंसर बन जाएगा। महात्मा गांधी अपनी प्रथम यात्रा शिमला में किस स्थान पर रुके थे? तो ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है, स्टार मार्क कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ से दो तीन क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा जो आपके आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। देखिएगा, फर्स्ट ऑफ ऑल तो डायरेक्टली क्वेश्चन आया है कि हिमाचल प्रदेश में जब शिमला में जो है फर्स्ट टाइम आए थे हिमाचल आपके महात्मा गांधी, तो कहाँ रुके थे? तो शांति कुटीर के अंदर जो है इन्होंने प्रवास किया था, यहाँ पे रुके थे। अब डायरेक्टली क्वेश्चन आता है कि कब आए थे, तो 1921, ठीक है। फर्स्ट टाइम कब आए थे? तो 1921 में आए थे, 12 मई 1921 को जो है फर्स्ट टाइम ये आपके जो है शिमला में आए थे। टोटल कितनी बार आए थे? डायरेक्टली क्वेश्चन इतना भी पुट होता है कि टोटल जो है कितनी बार शिमला आए थे, तो 10 बार जो है महात्मा गांधी शिमला आए थे। और मैक्सिमम टाइम कब आए थे, तो 1931 में जो है 3 बार इस शिमला का इन्होंने जो है दौरा किया था, ठीक, 1931 में जो है 3 बार आए थे। नेक्स्ट देखिएगा 114 क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश की प्रथम विधानसभा में कितने सदस्य थे? तो फर्स्ट जो हमारी असेंबली थी विधानसभा, उसमें टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स की बात करें एमएलए, वो कितने थे? 36। अभी करंट टाइम में कितने हैं? करंट टाइम में है 68, करंट टाइम में 68 है। आप जो है मुझे अपनी जो आपकी जो तहसील है वहाँ के एमएलए का नाम जो है कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट देखिएगा, कौन सा भारत के वायसराय का भूतपूर्व आवास था? तो जो हमारे वायसराय होते थे उनका जो है रेजिडेंस हुआ करता था, क्या पीटर ऑफ भी था आपका और वायसराय लॉज भी था, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा बन जाएगा? सी बन जाएगा हमारा यहाँ पे, बोथ ए एंड बी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। देखिए, किसने 2012 में 30वें ओलंपिक खेलों में रजत रजत पदक जो है जीता था? तो 2012 की बात की जरा कर रहा है यहाँ पे, तो विजय कुमार जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
विजय कुमार जो थे ये कहाँ से थे? ये हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट से है आपके। कौन सी डिस्ट्रिक्ट से है? हमीरपुर से। अजय अजय कुमार अजय कुमार की जगह एक नाम और आएगा आपको, अजय ठाकुर। अजय ठाकुर क्या है? एक कबड्डी प्लेयर है। कहाँ से है? ये आपकी सोलन डिस्ट्रिक्ट से है, तहसील नालागढ़। कहाँ से? तहसील नालागढ़ से है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कड़छम वांगटू जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश में किस नदी पर निर्मित है? तो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो भी है हिमाचल प्रदेश के हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, तो इसका भी जो टॉपिक है इसे भी आपको कवर करके जाना है, जिनका भी आपका आने वाला एग्जाम है। हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट कौन सी नदी के ऊपर है, कब बना, उसकी जो इकाई है वो कौन सी है, कितने यूनिट का है, वो सब कुछ जो है एग्जामिनर पूछता है। तो कड़छम वांगतू है आपका सतलुज के ऊपर, ऑप्शन नंबर ए। कौन सी डिस्ट्रिक्ट के ऊपर है? तो डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। नेक्स्ट देखिएगा आईसी यूनिवर्सिटी, तो यूनिवर्सिटियाँ जितनी भी है प्राइवेट यूनिवर्सिटियाँ, मैंने पिछला ट्रेंड भी देखा था तभी मैंने आपको बताया था कि हिमाचल प्रदेश की जितनी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है, क्योंकि चर्चा का विषय रही थी प्राइवेट यूनिवर्सिटी, तो इनका जो है नाम जरूर पूछा जाता है कहाँ पे है। तो आईसी यूनिवर्सिटी जो है ये लोकेटेड है आपकी कालू झंडा के अंदर, ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कालू झंडा भी जो है बद्दी के अंदर ही आता है, बद्दी तहसील के अंदर ही आता है। यहीं पे जो है आपकी महाराजा अग्रसेन यूनिवर्सिटी भी है, यहाँ पे आपकी चितकारा यूनिवर्सिटी भी है और इकफाई करके एक यूनिवर्सिटी है जो कि यहीं लोकेटेड है। तो ये तीनों यूनिवर्सिटियाँ कहाँ पे है? चारों यूनिवर्सिटियाँ ये आपकी कालू झंडा के अंदर है जो कि आपका बद्दी के अंदर पड़ता है। नेक्स्ट देखिएगा सोलन डिस्ट्रिक्ट के अंदर है ये। नेक्स्ट देखिएगा Himachal Pradesh history of Mandi book is written by, तो हिस्ट्री ऑफ मंडी जो है बुक है ये मनमोहन सिंह द्वारा लिखी गई है। ऑप्शन नंबर बन जाएगा हमारा यहाँ पे फर्स्ट, यहाँ पे राइट आंसर। अभी देखिएगा ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, तो करंट अफेयर आपको कब से कब के तैयार करने हैं? तो अभी 4 जुलाई 2021 है, 4 जुलाई 2021 का जो आज का पेपर हुआ है इसमें करंट अफेयर पूछे गए हैं जनवरी फरवरी 2021 के। तो आपको 2020 का जो है अब बंद कर देना है, आपको जनवरी के बाद के जो भी इंडिया के करंट अफेयर है उनके ऊपर फोकस करना है, वहीं से दो चार क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में बनेंगे। अभी क्लर्क का जो है 887 का पेपर है उसमें भी जनवरी फरवरी ज़्यादा से ज़्यादा मार्च अप्रैल तक जो है एग्जामिनर पूछ सकता है। और उसके बाद अगर हम बात करें 819 post code जो कि है ट्रैफिक इंस्पेक्टर का, वहाँ पे भी जो है आपके जनवरी के बाद के ही करंट अफेयर पूछे जाएंगे। भारतीय रक्षा के संबंध में हाल ही में सुर्खियों में रहा I N S Karanj. I N S Karanj क्या है? स्कॉर्पियन पनडुब्बी है। ऑप्शन नंबर बी जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, प्रधानमंत्री ने हाल ही में किस राज्य में बीपीसीएल के 6000 करोड़ की जो है पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स समर्पित किया है? ये आपका केरल कोची में जो आपकी एक पेट्रोकेमिकल जो है रिफाइनरी है वहाँ पे जो है इसका उद्घाटन किया गया था कोचिन में, जो कि पड़ता है कहाँ पे आपका केरल राज्य के अंदर। नेक्स्ट देखिएगा, किस देश में हाल ही में जो है ह्यूमन स्पेस पॉलिसी 2021 पर लेख अनावरण किया है? तो ये किया है हमारे भारत ने। ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसरो द्वारा जो है ये ह्यूमन जो स्पेस पॉलिसी है 2021 इसका जो है ड्राफ्ट अनवील्ड किया गया।
इसरो की बात करें, इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर आपका, और के सिवान जो है अभी करंट टाइम में इसके हेड है। कौन है इसके हेड? अभी करंट टाइम में इसके हेड है के सिवान। अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की तो रीजनिंग का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था, मैक्सिमम कैंडिडेट से नहीं हुआ होगा। यहाँ पे देखिएगा क्या लिखा है, सेक्टर, सेक्टर को जो है written, sector is written as, sector दे रखा है E T R K U M, how will the word course be written in the code. तो सेक्टर को जो है E T Q R A M में लिखा गया है, तो कोर्स को आपको बताना है कैसे लिखा जाएगा। तो यहाँ पे देखिएगा जो इसका सेकंड वर्ड है, इसका जो फोर्थ वर्ड है और इसका जो सिक्स्थ वर्ड है। देखिएगा यहाँ पे सेक्टर का सेकंड कौन सा हुआ ई, और वहीं पे अगर हम फोर्थ की बात करें टी, और इसका सिक्स्थ की बात करें आर। तो इसका जो सेकंड है, थर्ड, फोर्थ है और सिक्स्थ है, ये यहाँ पे फर्स्ट थ्री लेटर है। इसके सेकंड, फोर्थ और सिक्स्थ लेटर को काट के जो है इसने क्या लिखा है, इसके शुरू के तीन अक्षरों में लिखा है। तो कोर्स के भी हम सेकंड, फोर्थ और सिक्स्थ लेटर को अगर हम काटेंगे तो ओ आर ई, ये क्या बना ओ आर ई। तो ओ आर ई देखेंगे हम यहाँ पे, तो सभी ऑप्शनों में जो है O R E, O R E है। और जो आपके फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ लेटर बचे हैं, फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ लेटर बचे हैं, यहाँ पे एस बच गया, यहाँ पे सी बच गया आपका, यहाँ पे ओ बच गया। तो इसमें क्या किया है, एस जो आता है आपका 19 पे आता है, उसमें से दो लेस करके यहाँ पे कितना है क्यून, क्वीन, ठीक है, क्यून, क्वीन जो है आपकी सतारह पे आती है, ए फोर वन, एम फोर तेरह। तो यहाँ पे देखिएगा जो आपका फर्स्ट लेटर है उसमें से दो लेस किया, क्यू आ गया, ठीक है, उन्नीस में, एस में से दो माइनस करने पे क्यू आ गया आपका। सी जो है तीन पे आता है, इसमें से दो लेस करेंगे तो एक पे आ जाएगा आपका ए, वहीं पे अगर हम ओ, ओ आता है आपका पंद्रह पे, पंद्रह से दो लेस करेंगे तेरह, तेरह पे आ जाएगा आपका एम, ठीक है। जो आपके फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ लेटर बचे उनमें से आपने लेस करना है दो, तो वहीं पे अगर हम सी से जो है लेस करेंगे कितना दो, तो आपके पास आ जाएगा ए, ठीक है। वहीं पे अगर हम बात करेंगे यहाँ पे यू, यू से जो है अगर हम दो लेस करेंगे, यू आता है आपका कितने पे, अंडर ट्वेंटी वन, तो वहाँ से अगर हम लेस करेंगे ट्वेंटी वन में से दो आ जाएगा उन्नीस, उन्नीस पे आता है आपका एस, तो एस देखिएगा यहाँ पे कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर डी में है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। जैसे विजय खुशी से संबंधित है वैसे विफलता जो है किससे संबंधित है। जैसे हम खुश होते हैं, जब हम जीत जाते हैं तो हम खुश होते हैं, लेकिन हार गए तो हमारे मुंह पे जो है उदासी छा जाती है। ऑप्शन नंबर बन जाएगा हमारा यहाँ पे कौन सा, डी। नेक्स्ट देखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नेक्स्ट भी, सिक्सटी की एक क्लास में साठ बच्चों की एक कक्षा है जिसमें लड़कियां जो है लड़कों की दुगनी है, लड़कियों की जो संख्या है लड़कों से कितनी है, दुगनी है। कमल का स्थान शीर्ष से सत्रहवां है, यानी ऊपर की साइड से अगर हम उसकी बात करें तो सतारहवें स्थान पर है। और अगर हम नीचे से बात करें, ठीक है, यदि कमल के आगे नौ लड़कियां हैं तो कमल के बाद जो है कितने लड़के होंगे। देखिएगा यहाँ पे टोटल अगर हम बात करें, टोटल जो कैंडिडेट है वो कितने हैं, सिक्सटी है। अभी कह रहा है कि लड़कियों की जो संख्या है वो लड़कों से दुगनी है, तो यानी कि लड़कियां कितनी होंगी, लड़कियां चालीस होंगी, लड़के बीस होंगे, तभी तो लड़कियां दुगनी हुई। यहाँ पे गर्ल्स जो है वो फोर्टी होंगी और बॉयज़ जो है वो कितने होंगे, ट्वेंटी होंगे। अब लाइन में बैठे हुए हैं लाइन में जो है वो बैठे हुए हैं। अभी क्या कह रहा है कि जो कमल है, जो कमल है उसका स्थान ऊपर से सतारवें नंबर पे है। जैसे इस लाइन में बैठे हुए हैं मान लीजिए, तो यहाँ से कमल का स्थान कहाँ पे है, सतारवें नंबर पे है। तो यहीं से अगर हम बात करें तो इसके पीछे कितने बच्चे बचेंगे। अभी अगर हम टोटल सिक्सटी है तो उसमें से जो है कमल सतारवें नंबर पे आगे से, तो उसके पीछे होंगे लगभग फोर्टी थ्री बच्चे, ठीक है। उसके पीछे कितने होंगे, फोर्टी थ्री बच्चे। अब क्वेश्चन में कहा गया है कि कमल के आगे अगर नौ लड़कियां हैं, कमल के आगे नौ लड़कियां हैं, कमल तो खुद सतारवें स्थान पर है, उसके आगे अगर नौ लड़कियां हैं तो कमल के बाद कितने लड़के होंगे। अब अगर आगे नौ लड़कियां हैं, लड़कियां टोटल कितनी हैं, लड़कियां हैं चालीस, यानी कि नौ लड़कियां आगे हैं तो उसके पीछे जो है इकतीस जो लड़कियां बची वो कमल के पीछे होंगी। इकतीस लड़कियां बची चालीस में से, वो कमल के पीछे होंगी। अब हमारे से पूछा गया है यहाँ पे लड़के कि लड़कों की संख्या कितनी है, तो लड़के कितने होंगे, जब थर्टी वन तो लड़कियां ही होंगी, उस कमल के पीछे कितने कैंडिडेट है टोटल फोर्टी थ्री, ये हम, अभी हमने निकाला कैंडिडेट जो कमल है वो सतारवें नंबर पे है आगे से, तो उसके पीछे टोटल कैंडिडेट है तरतालीस। उसमें से भी हमने फाइंड आउट कर लिया कि तरतालीस में से जो है वो इकतीस तो लड़कियां हैं, क्योंकि नौ लड़कियां तो कमल के आगे हैं, तो बची हुई इकतीस लड़कियां तो कमल के पीछे होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अगर हम बात करें यहाँ पे फोर्टी थ्री में से अगर थर्टी वन को लेस करें तो बारह, यानी कमल के जो पीछे हैं वो कितने लड़के बैठे होंगे, वो बैठे होंगे बारह। ऑप्शन नंबर सी जो हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कैवल्य किस धर्म से संबंधित थे? कैवल्य जो है ये जैनिज्म से रिलेटेड थे। ऑप्शन नंबर बी जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। अशोक का साम्राज्य किस शताब्दी में था? तो थर्ड ईसा पूर्व में जो है अशोक का साम्राज्य था। अशोका से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जिंदा पीर के नाम से किसे जाना जाता है? ये इंपॉर्टेंट है, रिपीटेड है, थ्री टू फोर टाइम जो है रिपीट हुआ है, तो इसे रट लीजिएगा। औरंगजेब, औरंगजेब को जो है जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था, ठीक है। एक पूछा जाता है सच्चा बादशाह, सच्चा बादशाह तो टीपू सुल्तान को जो है सच्चा बादशाह के नाम से जाना जाता है। कौन सा अध्ययन का सबसे प्राचीनतम स्थान था? तो ये नालंदा जो यूनिवर्सिटी थी ये सबसे ओल्डेस्ट थी, ठीक है। यहीं पे एक जो है आपका चाइनीज़ यात्री आया था, उसका क्या आप मुझे नाम बता सकते हो कि कौन आया था नालंदा यूनिवर्सिटी को पढ़ने के लिए? एक चाइनीज़ यात्री हैनसांग था या फिर फाहियान था, इन दोनों में से कोई एक था। ब्रिटिश शासनकाल के दौरान बंगाल का प्रथम विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल का फर्स्ट जो विभाजन हुआ था उन्नीस सौ पाँच में हुआ था और उन्नीस सौ ग्यारह में जो है दोबारा इसे मर्ज कर दिया गया था, जोड़ दिया गया था। तो उन्नीस सौ पाँच जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। भारत के आमुख में शामिल नहीं है, तो preamble of Indian constitution include all except, तो इंडियन जो प्रियम्बल है उसके अंदर क्या नहीं है, उसमें एडल्ट फ्रेंचाइजीज वयस्क मताधिकार की कोई बात नहीं है। वहाँ पे जो आपका बंधुत्व भी है, पद की समानता का बात भी कही गई है, न्याय की बात भी कही गई है। भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु, तो मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए प्रधानमंत्री बनने के लिए? प्रधानमंत्री किसका जो है आपका कौन से सदन में होता है? तो लोकसभा में होता है। लोकसभा के लिए मिनिमम एज चाहिए होती है पच्चीस साल, राज्यसभा के लिए मिनिमम एज चाहिए होती है तीस साल, ठीक है। तो यहाँ पे जो हो जाएगा आपका पच्चीस साल जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए पच्चीस साल की जो है।
आयु होनी जरूरी है। नेक्स्ट देखिएगा, उच्चतम न्यायालय के कौन से न्यायाधीश के महाभियोग का अन्वेषण असफल रहा? ठीक है, कौन से जो है सुप्रीम कोर्ट से कौन से जो है जज थे जिनके ऊपर इम्पीचमेंट जो है चलाया गया था, जो कि अनसक्सेसफुल रहा था, ये थे आपके न्यायमूर्ति रामास्वामी, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1990 में I think ये जो इम्पीचमेंट था ये इनके ऊपर लगा था। ठीक है, डेट मुझे जो है एग्जैक्टली याद नहीं है। नेक्स्ट देखिए, कौन सी पूंजीवाद की लक्षणता नहीं है? तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो इकोनॉमी है, इकोनॉमी है मेरी वो वैसे भी ख़राब है और ऐसे भी ख़राब है, तो इकोनॉमी जो है मैं हमेशा ही जो भी मैंने एग्ज़ाम दिए हैं मैं इनको स्किप कर देता था। इकोनॉमी से मैं कोई भी जो है इतने ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पढ़ता था। इकोनॉमी का जो क्वेश्चन है ये आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि भारत की पूंजीवाद की लक्षण, लक्षणिकता जो है नहीं है। नेक्स्ट देखिए, कौन सी जो है करेक्टरिस्टिक नहीं है यहाँ पे। ठीक है, इंग्लिश में अगर आपने क्वेश्चन देखना है तो which of the following is not characteristic of capitalism. Bharat में नई उदारीकरण औद्योगिक नीति जो है इसकी घोषणा कब की गई थी? तो रिपीटेड क्वेश्चन है 1991 में, ऑप्शन नंबर सी जो हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए 136, पृथ्वी सूर्य से जो ऊष्मा प्राप्त करती है उसे हम कहते हैं सौर विकिरण। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा हमारा यहाँ पे? सी जो हमारा यहाँ पे solar radiation, option number C जो है राइट आंसर हो जाएगा। कौन सी स्थिर पवन नहीं है? तो कौन सी स्थिर नहीं है? तो ये मानसून जो है ये स्थिर पवनें नहीं है, मानसून जो है आपका ये स्थिर नहीं है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है विश्व का सबसे छोटा महासागर, तो आर्कटिक महासागर जो है विश्व का सबसे छोटा महासागर होगा, ऑप्शन नंबर सी जो हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो जियोग्राफी जो है नॉर्मल है, सारा ही जो पेपर है नॉर्मल सा पूछा गया है, इसमें ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। सिटी ऑफ सेवन हिल्स, तो इसे हम रोम को जो है सात पहाड़ियों का शहर किसे कहा जाता है? तो रोम को कहा जाता है सात पहाड़ियों का शहर। तो जितने भी उपनाम है लूसेंट की अगर आप बुक पढ़ रहे होंगे तो उसमें उपनाम दे रखे होंगे, कॉकपिट ऑफ यूरोप, ठीक है, पूर्व का मैनचेस्टर, दक्षिण का मैनचेस्टर, उगते हुए सूरज का देश, तो इस तरीके से जो है उपनाम दिए जाते हैं विभिन्न विभिन्न देशों को, तो ये आपको याद करने हैं। घाना पक्षी अभ्यारण्य, घाना जो सेंचुरी है ये लोकेटेड है आपकी राजस्थान के अंदर, ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा यहाँ पे बन जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा, Sardar Sarovar project is located in which state, तो ये गुजरात के अंदर है आपका, ठीक है। इससे जो है आपका मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात और राजस्थान, इन चारों जो राज्य है इनको जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कराई जाती है। वैसे साझा है मध्य प्रदेश और गुजरात का, हो सकता है इसमें जो है आपको ग्रेस मार्क मिल जाए क्योंकि दोनों ऑप्शन में राइट होगा, लेकिन जो मैक्सिमम होगा वो गुजरात में ही जो है ठीक होगा इसका आंसर। नेक्स्ट देखिएगा, petroleum was first discovered in India, तो भारत में जो फर्स्ट पेट्रोलियम रिफाइनरी है वो डिगबोई में, ऑप्शन नंबर कौन सा बन जाएगा सी, एक लोकेटेड है कौन सी जिले राज्य के अंदर, ये है असम के अंदर, ऑप्शन नंबर कौन सा सी। कौन सी पूर्वी तट का बंदरगाह नहीं है? तो पूर्वी तट का बंदरगाह नहीं है कोचिन। देखिए इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इस तरीके से जो है आपका इस साइड साउथ जो है आपका पोर्ट्स रहेंगे, ठीक है।
अगर आपने लूसेंट की बुक पढ़ी होगी, मैंने लूसेंट की बुक रेफर की थी आपको, जो लूसेंट की जीके आती है वहीं से जो है सारे क्वेश्चन बनते हैं। अगर आप उसे ब्रिकी से पढ़ोगे, तीन से चार उसके रिवीजन करोगे उस बुक के, तो सारे के सारे क्वेश्चन आप देखोगे कि वहीं से बने हैं, उसी बुक से सारे के सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट देखिएगा, बीसीजी का जो वैक्सीन है वो प्रोवाइड कराती है प्रोटेक्शन कहाँ से, तो टीबी से, ट्यूबर क्लोरोसिस से। ऑप्शन नंबर बन जाएगा हमारा यहाँ पे डी। तो लेज़र बीम इज ऑलवेज, तो ये समांतर पैरेलल बीम होता है लेज़र बीम जो लाइट छोड़ी जाती है। ऑप्शन नंबर सी जो हमारा यहाँ पे बन जाएगा राइट आंसर। जल्दी जल्दी हम जो है अब सॉल्व कर देंगे इनको। 146 देखिएगा, विनेगर का मुख्य घटक है, तो विनेगर जो है ये आपका एसिटिक एसिड हम इसको बोलते हैं। इसने फॉर्मूला भी पिछले पेपर में पूछा हुआ था कि एसिटिक एसिड का जो फॉर्मूला है वो क्या है। रुक जा मेरे भाई, C H three C H three C W H, acetic acid का जो फॉर्मूला है वो है C H three C W H, ठीक है, एसिटिक एसिड का फॉर्मूला जिसे हम विनेगर बोलते हैं या सिरका बोलते हैं हिंदी में। नेक्स्ट देखिए, antonym of the forbidden, forbidden का एंटोनिम आपको यहाँ पे बताना है, तो इसका जो अपोजिट हो जाएगा वो हो जाएगा अलाउड, ठीक है। फॉरबिडन होता है प्रतिबंध लगाना, रोक देना, अलाउड यानी कि अलाउ कर दिया गया। नेक्स्ट देखिए, one word substitution, a person claiming to be superior in culture and intellect to others, तो इसको हम बोलते हैं हाईब्रो। ऑप्शन नंबर कौन सा, डी जो है इसका राइट आंसर बन जाएगा। True happiness consist dash giving the pleasure to others, तो true happiness consist in giving the pleasure to other, कौन सा बन जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा इन, यहाँ पे क्या आ जाएगा फिलिंग द ब्लैंक्स में इन आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, meaning of the idiom a tall order. A tall order होता है ऐसा टास्क जो कि डिफिकल्ट हो प्लेट जो है परफॉर्म करने के लिए, a task difficult to perform. Next देखिएगा हिंदी, हिंदी में जो है जैसा मैंने आपको बताया था संधि आती है, समास आते हैं, उपसर्ग, प्रत्यय और पर्यायवाची। तो यहाँ पे जो है पहले आपसे संधि विच्छेद पूछा गया है, उच्चारण का उत जमा चारण, ऑप्शन नंबर बन जाएगा बी यहाँ पे राइट आंसर। वहीं पे अगर हम बात करें सप्तऋषि, तो सप्तऋषि वैसे तो द्विगु समास है, लेकिन द्विगु समास यहाँ पे दिया नहीं गया है, तो द्विगु समास जो है आपका तत्पुरुष के अंदर ही आता है, ठीक है, इसी का भाग है, इसी का सब पार्ट है द्विगु समास। कर्मधारय और द्विगु समास जो है तत्पुरुष के अंदर आते हैं, तो यहाँ पे बन जाएगा आपका तत्पुरुष समास, ऑप्शन नंबर सी। कुकर्म में उपसर्ग, उपसर्ग हमेशा जो है कोई भी शब्द होगा उसके आगे लगी होगी उपसर्ग, और उसके जो है बैक साइड में लगता है प्रत्यय, उसके बैक साइड में क्या लगा होता है प्रत्यय, तो कु जो है इसमें उपसर्ग है कुकर्म में। नेक्स्ट देखिएगा पवन का पर्यायवाची, तो समीर जो है इसका पर्यायवाची होता है पवन, पवन मैंने हवा, हवा वायु समीर जो है ये पवन के पर्यायवाची है। तो ये पेपर था, इसके बाद भी जो भी पेपर होंगे, अगर आपका कोई अदर पेपर है ठीक है, तो मुझे जो है मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आपके पास क्वेश्चन पेपर होगा अगर आपका इवनिंग पेपर है या फिर इसके बाद कोई भी पेपर है आपका किसी भी post code का, तो आप मुझे जो है वहाँ पे ज़रूर सेंड कर दीजिए क्वेश्चन पेपर, ताकि अदर जो कैंडिडेट है उन्हें भी हेल्प मिल सके जिनके आने वाले एग्ज़ाम है। I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जो भी नए बच्चे जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching us, have a good day.